Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए banana icecream की बहुत ही सिंपल रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे हम बहुत ही कम चीज़ों से घर पर बड़ी आसानी से बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ दो केले लिए हैं। अब केले को काट कर मैंने मिक्सी जार में डाल दिया है। इसके बाद हमें फ्रेश मलाई लेनी है। मलाई हमें फ्रेश ही लेनी है। अगर मलाई ज़्यादा पुरानी होगी तो उससे बदबू आएगी। मैंने यहाँ एक कटोरी मलाई ली है और इसे भी मिक्सी जार में डाल दिया है। इसके बाद इसमें आधी कटोरी दूध और चीनी डाल दें। मैंने करीब दो बड़े चम्मच चीनी डाली है। अब इसमें थोड़ी सी चॉकलेट या फिर चॉकलेट सिरप डाल दें, ये ऑप्शनल है। अब इसे दो तीन मिनट तक ग्राइंड करें और जिस बर्तन में आप आइसक्रीम जमाना चाहते हैं उस बर्तन में इस बैटर को निकाल दें। अब मैंने इसमें थोड़ी सी चॉकलेट सिरप डालकर इसमें टूथपिक से थोड़ा बहुत डिज़ाइन बना दिया था ताकि मेरी आइसक्रीम थोड़ी अच्छी दिखे। अब इसे ढककर फ्रीज़र में रख दें। मैंने जब छः सात घंटे बाद इसे जब चेक किया तो ये बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार थी, बहुत ही अच्छे से जम गई थी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी। गर्मियों का मौसम है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब मैं आपसे मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ।